बात करते हैं कि आने वाले दिनों में Jharkhand में कैसा रहेगा मौसम। तो चौबीस और पच्चीस तारीख में राज्य में कहीं कहीं पे हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश देखने को मिलेगी। चौबीस तारीख की बात करें तो जो आपको उत्तर पश्चिम के इलाके हैं, पलामू संभाग के इलाके हैं, वहाँ पे कुछ हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। साथ साथ में जो कोल्हान के इलाके हैं वहाँ पे भी कुछ हल्की बारिश आपको देखने को मिल सकती है। पच्चीस तारीख में बात करें तो पच्चीस तारीख में पूरा जो पूर्वी भाग है, उत्तर पूर्वी, दक्षिण पूर्वी और उससे सटा हुआ जो मध्य भाग है, तो जिसमें कोल्हान, संथाल और Ranchi संभाग वाला जो इलाका है, वहाँ पे कहीं कहीं पे आपको हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश देखने को मिल सकती है। और छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस में भी वही जो पूरा पूर्वी भाग है, कोल्हान, संथाल और उससे सटा हुआ जो मध्य भाग है, वहाँ पे आपको हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश की संभावना कुछ स्थानों पर जताई जा रही है। चेतावनी की बात करें तो अभी से लेकर अगले पाँच दिनों तक चौबीस से अट्ठाईस तक गर्जन वज्रपात की चेतावनी Jharkhand में है। जब थोड़ी गर्जन वज्रपात की स्थिति देखने को मिलेगी तो लोग उससे सचेत रहें। और चौबीस तारीख में बात करें तो इनफैक्ट चौबीस से अट्ठाईस तारीख में जो पूरा पूर्वी भाग है उससे सटा हुआ जो आपका मध्य भाग है वो सबसे ज़्यादा वनरेबल है थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग के लिए। और जब वैसी स्थिति बन रही है तो लोग सचेत रहेंगे। और हवा की गति चौबीस से लेकर सत्ताईस तक में गर्जन वज्रपात के समय में चालीस से पचास किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से भी चलने की संभावना है, जो कि अट्ठाईस तारीख में तीस से चालीस किलोमीटर के हिसाब से भी गर्जन वज्रपात के समय हवा चल सकती है। तो कुल मिला के ये है कि तो थोड़ा बहुत बारिश Jharkhand में आने वाले दिनों में भी देखने को मिलेगा। और ये जो बारिश है थंडरस्टॉर्म रिलेटेड है, गर्जन वज्रपात वाली बारिश है और आपको साथ में आंधी भी देखने को मिलेगी। ये जो बंगाल की खाड़ी में जो सिस्टम बन रहा है उसका जो आंशिक बादल है कल से आने लगेगा और छब्बीस सत्ताईस में हो सकता है कि कुछ इलाकों में जनरली क्लाउडी स्काई भी आपको देखने को मिलेगा, जो कि अट्ठाईस से जो मौसम है वो एक बार खुला हुआ देखने को मिलेगा। और अभी थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग को लेकर लोग सचेत रहें, पेड़ के नीचे ना रहें, इलेक्ट्रिक पोलों से थोड़ी दूरी बना के रखें और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस सतर्कता के साथ में आप इस्तेमाल करें। जब तेज़ आंधी हो तो सुरक्षित स्थानों पर आप शरण ले सकते हैं।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।